नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel jardhari classes में। दोस्तों, उत्तराखंड सामान्य ज्ञान ऑनलाइन कोर्स सीरीज में हमारा आजकल चल रहा है उत्तराखंड में स्वतंत्रता आंदोलन। उत्तराखंड में स्वतंत्रता आंदोलन की पिछली वीडियो मैंने आपको बताया था कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कैसे फैली थी उत्तराखंड में और उत्तराखंड में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के क्या-क्या प्रभाव पड़े थे। और आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे डिबेटिंग क्लब एंड अल्मोड़ा अखबार के बारे में कि किस प्रकार यहाँ पे डिबेटिंग क्लब और अल्मोड़ा अखबार ने एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी उत्तराखंड में जन क्रांति, जन आंदोलन लाने के लिए। तो इस पर हम आज पूरी डिटेल्स यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो आइए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, हम आपके ला रखे हैं उत्तराखंड जीके ऐप, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस ऐप में आपको उत्तराखंड सामान्य ज्ञान के संपूर्ण notes, Uttarakhand previous year paper and साथ ही साथ Uttarakhand GK MCQ practice set आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस ऐप का लिंक दे रखा है, उसके थ्रू आप हमारे उत्तराखंड जीके ऐप को डाउनलोड कीजिए और इस ऐप का आप लुत्फ उठाइए। दोस्तों, हम आज डिस्कस करेंगे यहाँ पे डिबेटिंग क्लब एंड अल्मोड़ा अखबार के बारे में। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है आपसे कि हमारी जो उत्तराखंड सामान्य ज्ञान ऑनलाइन कोर्स आजकल सीरीज चल रही है, इसके बारे में आपको कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर देनी है। तो दोस्तों, जो डिबेटिंग क्लब और अल्मोड़ा अखबार था, इसकी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका रही है उत्तराखंड में। चाहे वो कुली बगैर आंदोलन हो, चाहे वो वन नीति विरोधी आंदोलन हो, चाहे वो जंगलात नीति के विरोध में आंदोलन हो, तो इन सारे जो आंदोलन थे उनमें एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई यहाँ पे डिबेटिंग क्लब और अल्मोड़ा अखबार ने। तो डिबेटिंग क्लब और अल्मोड़ा अखबार की शुरुआत हुई थी बुद्धिवल्लभ पंत से। बुद्धिवल्लभ पंत ने यहाँ पे सर्वप्रथम क्या किया कि 1870 ईस्वी में अल्मोड़ा में डिबेटिंग क्लब की स्थापना की और इसका मुख्य उद्देश्य था उत्तराखंड के लोगों के प्रति जागृति फैलाना और जागरूकता फैलाना। अब यहाँ पे बुद्धिवल्लभ पंत की मुलाकात होती है तत्कालीन संयुक्त प्रांत के जो लेफ्टिनेंट जनरल, गवर्नर जनरल थे वो थे सर विलियम म्यूर। कौन थे वो? Sir William Muir. इनसे इनकी मुलाकात होती है और इनसे वो चर्चा करते हैं कि क्यों ना मैं एक अखबार का यहाँ पे प्रकाशन करूं, और वो इसकी अनुमति उनको देते हैं और उनको प्रेरणा देते हैं। अब यहाँ पे क्या करते हैं कि जो बुद्धिवल्लभ पंत है 1871 ईस्वी में वो क्या कर देते हैं, अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन कर देते हैं। तो कई बार एग्जाम में ये क्वेश्चन बन सकता है कि अल्मोड़ा अखबार के प्रकाशन के समय बुद्धिवल्लभ पंत ने किसकी प्रेरणा ली थी, तो वो ली थी विलियम म्यूर की। किसकी ली थी? विलियम म्यूर के कहने पर ही इन्होंने अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन किया यहाँ पे 1871 में। तो डिबेटिंग क्लब और अल्मोड़ा अखबार की स्थापना किसने की थी, तो वो की थी यहाँ पे बुद्धिवल्लभ पंत नामक व्यक्ति ने। अब यहाँ पे 1871 में प्रकाशन हो गया यहाँ पे अल्मोड़ा अखबार का और इसके प्रथम संपादक बनते हैं यहाँ पे बुद्धिवल्लभ पंत। और बुद्धिवल्लभ पंत के बाद यहाँ पे संपादक बनते हैं यहाँ पे सदानंद सनवाल हो गए, मुंशी इम्तियाज अली हो गया, जीवानंद जोशी हो गया, विष्णुदत्त जोशी हो गया, और ये सब क्या हो रहे बुद्धिवल्लभ पंत के बाद यहाँ पे अल्मोड़ा अखबार के संपादक, संपादक रहे। लेकिन शुरुआती में क्या हुआ कि जो ये अखबार था ये एक कठपुतली बनकर रह गया था अंग्रेजी सरकार का, अंग्रेजी ब्रिटिश हुकूमत का, ठीक है। तो ये क्या हो गया था, सरकार समर्थक हो गया था। ये क्या करता था कि मतलब जो सरकार की अच्छी अच्छी योजना योजनाएं हैं उन्हीं का प्रकाशन करता था। सरकार की जो आ, क्या है जनता विरोधी नीति है या सरकार के जो बुरे कार्य हैं उनका ये विवरण अपने अखबार में नहीं करता था या उनको प्रकाशन नहीं करता था। इसलिए इस अखबार की एक तो वैधता कम हो गई, न तो इसके मतलब इससे काफ़ी कम लोग उस टाइम जुड़ सके। उसके बाद क्या होता है यहाँ पे कि 1913 ईस्वी में यहाँ पे अल्मोड़ा अखबार के संपादक बन जाते हैं बद्रीदत्त पांडे। और यहाँ से शुरू होता है कि अल्मोड़ा अखबार जब छापना शुरू करता है अंग्रेजी सरकार की जो जनता विरोधी नीति थी या जो उनके बुरे कार्य थे उनको भी प्रकाशन करता है यहाँ पे अल्मोड़ा अखबार। जब यहाँ पे इसके संपादक कौन बन जाते हैं, बद्रीदत्त पांडे। और यहाँ से आ, क्या है ब्रिटिश हुकूमत की नज़रों के सामने आ जाता है अल्मोड़ा अखबार। जब वो इससे क्या करता है, इसको बंद कराने के मार्ग खोजने लगती है ब्रिटिश हुकूमत। यहाँ पे क्या होता है कि बद्रीदत्त पांडे ने अल्मोड़ा अखबार को एक तो साप्ताहिक किया। इससे पहले जो अल्मोड़ा अखबार था वो एक तो कभी मासिक में छपता था, कभी पंद्रह दिन में छपता था और कभी साप्ताहिक छपता था, यानी सात दिन के अंतर्गत आता था। लेकिन सबसे पहले बद्रीदत्त पांडे जैसे ही इसके संपादक बने तो इन्होंने अल्मोड़ा अखबार को क्या कर दिया, साप्ताहिक कर दिया। उसके बाद चौदह जुलाई 1913 ईस्वी को इन्होंने अल्मोड़ा अखबार में कुली बेगार प्रथा व जंगलात नीति के विरोध में अपना लेख छाप दिया। जैसे संपादक बन जाते हैं तो मैंने अभी कहा था ना आपको कि ये क्या कर देते हैं, जो सरकार की अंग्रेजी हुकूमत के भी बुरे कार्य थे, जो जनता की जो उनकी जनता के प्रति जो विरोधी नीतियाँ थी उनकी, जिनसे जनता को क्या होता है कष्ट होते थे, तो इन इन सारी नीतियों को यहाँ पे बद्रीदत्त पांडे ने अल्मोड़ा अखबार में छापना शुरू कर दिया। तो सर्वप्रथम चौदह जुलाई उन्नीस सौ तेरह को इन्होंने क्या छाप दिया, यहाँ पे कुली बेगार प्रथा व जंगलात नीति के विरोध में एक लेख छाप दिया। और बद्रीदत्त पांडे ने इस लेख में लिखा था कि जो कुली बेगार प्रथा है वो क्या है, जंगलात नीति के विरोध से भी अत्यधिक कुप्रथा है। यानी कि जो जंगलात नीति के विरोध में जो कानून बनाया है सरकार ने वो तो सिर्फ हमारी आर्थिक गतिविधियों पर चोट करता है, लेकिन जो कुली बेगार प्रथा है वो हमारे मानसिक गतिविधियों पर क्या करता है, चोट करता है। यानी वो क्या है, हमारी मानहानि होती है उससे, जहाँ हम कुली बेगार प्रथा की जो कुप्रथा थी उसको देखकर क्या होती है, यहाँ की जो जनता थी उनकी क्या होती है, मानहानि होती है। जबकि जो जंगलात नीति विरोध है उससे केवल क्या होती है, आर्थिक हानि होती है। तो उन्होंने कुली बेगार प्रथा व जंगलात नीति के विरोध में ये क्या किया, सर्वप्रथम ये लेख वहाँ पे छाप दिया अल्मोड़ा अखबार में। अब जब बद्रीदत्त पांडे ने यहाँ पे अल्मोड़ा अखबार में कुली बेगार प्रथा और जंगलात नीति के विरोध में यहाँ पे लेख छापने शुरू कर दिए तो उस टाइम यहाँ के तत्कालीन डिप्टी कमिश्नर थे लोमस, और वो लोमस की नज़रों में आ गए। लोमस ने उनको धमकी देना यहाँ पे शुरू कर दिया था कि वो जल्दी से जल्दी जो अल्मोड़ा अखबार है या तो वहाँ पे सरकार की जो नीति विरोधी नीति थी, जनता विरोधी नीति, उसको छापना बंद कर दे, या वो उनके अल्मोड़ा अखबार को का प्रकाशन ही क्या कर देंगे, बंद कर देंगे। तो ये उन्होंने धमकी दी यहाँ पे बद्रीदत्त पांडे को। लेकिन बद्रीदत्त पांडे एक साहसी व्यक्ति थे, वो कहाँ डरने वाले थे, और उन्होंने एक और शीर्षक छाप, छापा यहाँ पे अठारह सौ अठारह ईस्वी में, भालूशाही शीर्षक। कौन सा शीर्षक छापा बद्रीदत्त पांडे ने? भालूशाही शीर्षक, जिसमें उन्होंने जो कमिश्नर लोमस था, डिप्टी कमिश्नर लोमस, उसको यहाँ पे मतलब उसकी तुलना की थी एक भालू से। जैसे भालू क्या करता है, भालू क्या है, खुद खाता रहता है। तो उसका इनका मतलब था कि जो यहाँ पे अंग्रेजी हुकूमत है वो सिर्फ अपना फ़ायदा देखती है, जनता को अनेक कष्ट देती है। और उन्होंने इस शीर्षक में लिखा था कि लोमस कभी पैर पटकता है, दांत पीसता है और कभी मेज पर हाथ पटकता है। वह फिरंगी मेरे से बेढंग बिगड़ चुका था और भालू की तरह गुस्सा गुस्से में था। तो इन्होंने इस भालूशाही शीर्षक में जो कमिश्नर लोमस था उसकी तुलना एक भालू से की थी और ये भी उसमें कहा था कि वो मेरे से काफ़ी अब नफरत करने लग गया है जब मैं सरकार की जो क्या है उनके जो उनके जनता विरोधी नीतियां हैं या जो उनके बुरे कार्य हैं उनका जब मैं उल्लेख कर रहा हूं अपने अखबार में तो वो मेरे को क्या दे रहा है, धमकी दे रहा है। ये उस शीर्षक का उनका मुख्य उद्देश्य था। अब एक तो यहाँ पे बद्रीदत्त पांडे का जो अल्मोड़ा अखबार था वो सरकार की आ, क्या हो गया था, नज़रों में चढ़ गया था। और उसके बाद क्या हो जाता है कि अप्रैल अप्रैल 1818 ईस्वी में एक और घटना घट जाती है, जिसके बाद अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन ही क्या हो जाता है, बंद कर दिया जाता है। अंग्रेजी हुकूमत होती है, अंग्रेज सरकार क्या कर देती है, अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन ही उस पर क्या लगा देती है, प्रतिबंध लगा देती है। इस घटना में क्या हुआ था कि जो उस टाइम तत्कालीन डिप्टी कमिश्नर था लोमस, वो एक दिन जाता है जंगल मुर्गी के शिकार खेलने। अब वो वहाँ पे एक कुल्ली से क्या करता है कि शराब मंगाता है। उस टाइम कुल्ली वगैरह प्रथा हुआ करती थी, तो वो क्या करते हैं कि गांव को गांव के लोगों को भेजते किसी भी सामान लेने के लिए, लेकिन उनको कुछ भी पैसे नहीं देते थे। तो वे एक क्या करता है, कुल्ली को भेजता है वो और शराब लेने के लिए। अब वो कुल्ली किसी कारणवश वहाँ पे लेट में पहुँचता है लोमस के पास शराब लेके, लेकिन लोमस को उसमें क्रोध आ जाता है कि तू लेट में क्यों पहुंचा, और उसको वो सीधे बिना कारणवश बिना निरपराध उस कुल्ली को क्या कर देता है, गोली भून गोली से भून देता है और उसकी मृत्यु हो जाती है। और इस घटना से बद्रीदत्त पांडे को बहुत ही चोट पहुंचती है और वो इस घटना का विवरण करते हैं अपने अल्मोड़ा अखबार में। अब क्या होता है कि जब सबको पता चलता है ये घटना तो सब यहाँ पे क्या करते हैं, आलोचना करते हैं यहाँ पे कमिश्नर लोमस की। और उसके बाद यहाँ पे कमिश्नर लोमस, एक तो जो अल्मोड़ा अखबार था वो पहले ही नज़रों में चढ़ चुका था ब्रिटिश शासन के, और वो यहाँ पे जो अल्मोड़ा अखबार होता है उसको यहाँ पे प्रतिबंध उसमें लगा देते हैं। कब लगाते हैं, 1818 ईस्वी में। तो अब 1818 ईस्वी में प्रतिबंध लग गया है अल्मोड़ा अखबार में, और वो इसी घटना के कारण जो मैंने अभी आपको बताया था। जब अल्मोड़ा अखबार बंद हो जाता है तो उसके बाद यहाँ पे गढ़वाल समाचार पत्र एक लेख छापता है जिसमें वो लिखता है कि एक गोली के तीन शिकार, मुर्गी, कुल्ली व अल्मोड़ा अखबार। क्योंकि यहाँ पे जब बद्रीदत्त पांडे लोमस के विरोध में वो लेख छापते हैं, कौन सा वाला, जब उसने उस कुल्ली को गोली से उड़ाया था, तो कमिश्नर लोमस अपने बचाव में बोलता है कि नहीं, मैंने तो मुर्गी पे गोली चलवाई थी और अचानक वो कुल्ली पे लग गई। लेकिन फिर बद्रीदत्त पांडे उसको बोलते हैं कि अप्रैल माह में तो जंगलों में शिकार खेलना क्या है, एक कानूनी अपराध है। तो फिर वो अल्मोड़ा अखबार को बंद कर देता है और फिर इसके विरोध में जो गढ़वाल समाचार पत्र है वो एक लेख छापता है, किसके बचाव में, अल्मोड़ा अखबार के बचाव में, कि एक गोली के तीन शिकार, मुर्गी, कुल्ली व अल्मोड़ा अखबार। यानी एक गोली के कारण क्या हो गए, मुर्गी भी मर गई। वैसे मुर्गी तो मरी नहीं थी, लेकिन मुर्गी भी वहाँ पे लोमस के तहत मर जाती है और कुली तो बिना निरपराधी मर गया और अल्मोड़ा अखबार का भी प्रकाशन वहाँ पे बंद हो गया और उसमें प्रतिबंध लग गया। तो एक गोली से कितने निशान हो गए यहाँ पे? तीन निशान। मुर्गी मर गई, कुली भी मर गया और अल्मोड़ा अखबार पर भी प्रतिबंध यहाँ पे लग गया। तो इस लेख के माध्यम से वो एक प्रताड़ना देता है, एक निंदा करता है किसकी? अंग्रेजी हुकूमत की और कमिश्नर लोमस की। उसके बाद यहाँ पे जब अल्मोड़ा अखबार पर प्रतिबंध लग दिया जाता है 1818 ईस्वी में, तो फिर अल्मोड़ा अखबार पर प्रतिबंध लगने के बाद बद्रीदत्त पांडे ने यहाँ पे शक्ति नामक समाचार पत्र का प्रकाशन किया। किसके बाद? अल्मोड़ा अखबार पर प्रतिबंध लगने के बाद। और इसमें वो पहले ही दिन यहाँ पे प्रकाशन छाप देते हैं कि जो शक्ति नामक समाचार पत्र है वो क्या कर करेगा, ब्रिटिश सरकार की जो जनता विरोधी नीतियां हैं उनका जरूर यहाँ पे विरोध करेगा। और साथ ही साथ वो ये भी उसमें ये भी लिखता है कि जो ये अखबार है वो बुद्धिवल्लभ पंत के किसमें चलेगा, समर्थन पर ही वो कार्य कर रहे हैं। मतलब अल्मोड़ा अखबार है उसी की एक क्या ही एक कड़ी है शक्ति नामक समाचार पत्र, उसी का ये क्या है, ये आगे का भाग है, क्योंकि वहाँ पे अल्मोड़ा अखबार तो प्रतिबंध लग गया है और अब यहाँ पे उसके सारे कार्य कौन करेगा, वो करेगा शक्ति नामक समाचार पत्र। उसके बाद जो इस बीच कुछ अन्य घटनाएं भी घटी जिनको बताना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पे यहाँ पे क्या हुआ था कि अठारह सौ छियासी ईस्वी में कांग्रेस के द्वितीय अधिवेशन कलकत्ता में जो हुआ, देखो कांग्रेस की स्थापना हुई थी अठारह सौ पिचासी में और वो किसने की थी, ए ओ ह्यूम नामक व्यक्ति ने। और प्रथम अधिवेशन और स्थापना कहाँ हुई थी, तो वो हुई थी बम्बई में, जो आज का मुंबई है। और उसके बाद द्वितीय अधिवेशन होता है यहाँ पे, वो होता है कांग्रेस का कलकत्ता अधिवेशन, जिसमें कुमाऊं क्षेत्र के ज्वालादत्त जोशी भाग लेते हैं और दो अन्य व्यक्ति भी यहाँ पे भाग लेते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि ज्वालादत्त जोशी ने कब आ, कौन से अधिवेशन में, कांग्रेस के कौन से अधिवेशन में पार्टिसिपेट किया था, तो वो क्या था, द्वितीय अधिवेशन कोलकाता अधिवेशन में अठारह सौ छियासी ईस्वी में, और अन्य दो नेताओं ने भी यहाँ पे पार्टिसिपेट पार्टिसिपेट किया था। उसके बाद यहाँ पे 1901 ईस्वी में यहाँ पे गढ़वाल यूनियन की स्थापना होती है और जिसका मुख्य उद्देश्य होता है लोगों को जागरूक करना और ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ क्या करना, आंदोलन करना, जो उनकी जन विरोधी नीतियां हैं, जो उनके बुरे कार्य हैं। और उसके बाद यहाँ पे 1903 ईस्वी में पंडित गोविंद वल्लभ पंत ने हैप्पी क्लब की स्थापना की और इसका भी मुख्य उद्देश्य यही रहता है। तो हैप्पी क्लब हो गया आपका, आपका डिबेटिंग क्लब हो गया और अल्मोड़ा अखबार हो गया। इन्होंने बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी उत्तराखंड में, जो अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ जो आंदोलन हुए थे, जो जन आंदोलन हुए थे, जो जन जागरण फैलाए इन्होंने, लोगों को जागरूक किया समाचार पत्रों के माध्यम से, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे हुई, इन सारे इन, इन जो भी यहाँ पे डिबेटिंग क्लब हो गया, अल्मोड़ा अखबार, इनकी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका रही यहाँ पे इन सारी चीज़ों में। तो दोस्तों आज मैंने आपको बताया कि किस प्रकार यहाँ पे डिबेटिंग क्लब और अल्मोड़ा अखबार की स्थापना ही हुई और किस प्रकार अल्मोड़ा अखबार ने यहाँ पे अंग्रेज़ हुकूमत के खिलाफ यहाँ पे अपने लेख छापे और किस प्रकार उस पर प्रतिबंध लग जाता है। तो सारी जानकारी हमने जितना डिटेल्स हो सके आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश की है और आगे भी हम ऐसी आपको इन्फॉर्मेशन देते रहेंगे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में भी अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। बाकी इससे पहले मैं आपको उत्तराखंड आदि आदि ऐतिहासिक काल से लेकर परमार वंश, गोरखा शासन, चंद वंश हो गया, ब्रिटिश कमिश्नर हो गया, सारी वीडियो में आपको डिटेल्स बता चुका हूं। तो जिन्होंने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो उन वीडियो को आप जरूर देख लीजिएगा, उसमें भी मैंने आपको सारी डिटेल्स नोट्स आपको प्रोवाइड कराए हैं और सारे नोट्स आपको हमारे Uttarakhand gk ऐप में मिल जाएंगे, जिसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे रखा है। आप हमारे फेसबुक पेज हमारा है jardhari classes के नाम से, उसमें हमें फॉलो कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं उसको। और हमारे उत्तराखंड सामान्य ज्ञान का ग्रुप भी है, जिसका लिंक मैंने आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। या jardhari classes के नाम से हमारी फेसबुक आईडी, आप हम, हमसे वहाँ पे भी जुड़ सकते हैं और वहाँ पे भी कुछ ही पूछ सकते हैं। तो आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो वीडियो के बारे में लाइक और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।